आप देखरे टेक्निकाल गुटीजी यूटुब चानल तो मेरे कुछे ये बजाज पल्सर 150 टुइन डीस है जो की विए सीक से 2021 वाला घरजल तो मैंने इसका स्पीड टेस्ट किया था जो कि आप लोगों ने देखा होगा पिछले वीडियो में 113 पर ये गया था ठीक है तो आज हम इसे सेंटर स्टांड पर डाल के इसका स्पीड टेस्ट कि इसका जो स्पीड ओमेटर का जो सेंसर है वो बीचे की तरफ लगा हुआ है यहां पर लगा हुआ है तो हम आज इसको सेंटर स्टांड पर डाल चुके है ठीक है उसके बाद हम यहां पर एक सब्सक्राइबर ने मेरे को कॉमेंट किया था था कि भाई सेंटर स्टांड पर डालके इसको स्पीड करवाऊ ठीक है तो चलिए फिर इसको सेटर स्टांड पर मैंने डाल दिया है और यहां पर देख सकते हो पेट्रोल भी है गाड़ी में तो मैं यहां पर स्पीड टेस्ट करूँगा तो मैं इंजिन कील स्विच को आउन कर दिया और यहां पर गाड़ी चली है तो मुझे क्या करना है आगी की तरफ जो है अपना लोड देना है और इसको स्टार्ट करता हूं मैं आभी कर दो आपक्ता मैं आपक्ता है तो गाइज फाइनली 132 पर यह गया है जिसे कि मैंने इसको बाइरोड पर लेके गया था 113 पर तो अभी 132 पर गया और चेहन की जो नौज है काफी ज्यादा है तो मुझे डर लग रहा था अगर पईया जो नीचे लग जाए तो सीधा दिवार पर टक रहेगा तो यह सा फ़र से पूरा हाइबीम टच कर गया था तो पुछ लोग मेरे को मैसेज के ते कि 132 पर जा रहा है तो 132 पर तो हाइवेय पर नहीं जाएगा तो हो सकता है किसी किसी का गया होगा किसी का नहीं गया होगा अभी इंजिन फ्री नहीं है इंजिन फ्री होने में और भी 2000-3000 km च या आई बर्टम पे मिल रहा होगा आपको तो वहाँ पर चलिक किजिए सिधा चले जाएंगे मेरा इंस्टागाम पेज पर और मेरे को फॉलो कर लेना कि एस वीडियो में लाता रहता हूं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक देख तेंकल गुड़ जी चानल को झाल झाल